जम्मु कश्वीर और लदाक का मामला हो या फिर गंबीर होता जल संकट हो 130 करोर देशवाचियों ने मिलकर नए समाधान तलास ने शुरू कर दिये हैं जम्मु कश्वीर के लदाक के करोड़ों सात्यों के साथ मिलकर एक नई सोच के साथ उनके सपनों को आकांख्षाओं को पूरा करने में हम जुड़ गए हैं सात्यों आपी की ही प्रेणा से बीते चार महिने में ऐसे अनेक संकल्प पूरे गए गए हैं जो चुनाओ के दौरान हमने लिये थे हमने देश की आठ करोर गरीब बहनों के घर उजवला योजना के तहट गैस कनेक्शन देने का संकल्प लिया था उसको कल ही महारास्त्र के औरंगाबाद के कारकम में हासिर कल्ग लिया गया है और हरियाना में ही साथ लाग से अधिक गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन का लाब मिला है हमने संकल्प लिया था कि पिएम किसान सम्मान निधि का लाब देश के हर किसान परिवार को दिलाएंगे सरकार बनते ही इसको लागू कर दिया गया है अभी तक देश भर में इस योजना के तहट देश के साथ करोड से अधिक किसान परिवारों को लाब मिल चुका है जिसमें तेरा लाग से अधिक परिवार सिर्फ हमारे हर्याना के है इतने कम समय में देश भर के किसानों के खाते में 21,000 करोड रुपिया तो हर्याना के किसानों के खाते में सबाद 400 करोड रुपिये जमा हो जुके किसान परिवारों के लिए ही पेंशन का एक और बड़ा संकल्प आपके सामने भाजपाने रखा था बुड़ापे में सहारा देने वाली हर महिने तीन हजार रुपिये की नियमित पेंशन सुनिश्चित करने वाली ये योजना भी शुरू हो चुकी है बहुत ही कम समय में देश भर के करीब आठ लाग किसान भाई बहन इस योजना से जुड़ भी चुके इन में से 33,000 चादिक मेरे हर्याना के किसान भाई बहन है आने वाले समय में इसमें ब्यापक वृत्ति होने वाली है बल्कि बहुत ही जल्द छोटे और लगूवे अपारियों और कारोबारियों के लिए भी पेंशन योजना की सुविदा मिलने वाली है बाई और बहनों किसानों के हीत में ऐसे अनेक प्रयास हो रहे हैं जिनके बल पर दो हजार बाईस तक किसान की आमदनी दोगुनी करने का लक्षा पूरा होकर के रहने वाला है किसानों की लागत कम हो फसल का उचित दाम उने मिले उपच की बरबादी ना हो इसके लिए निरंतर नए नए प्रकल्प आगे बढ़ाए जा रहे है रोतक में बनने वाला मेगा भुड़ पार्क ऐसी ही कोशिशों का एक हिस्सा है इस फुड़ पार्क से हर्याना के हजारों किसानों और व्यपारियों को फाइदा होने वाला है इसके साथ साथ फुड़ पार्क से करीब करीब साथ हजार लोगों को नए रोजगार मिलने वाले हैं इसके अलावा इसे फुड़ प्रोसेसिंग के इंफासेक्टर को भी ताकत मिलेगी इसके लिए एक प्रभावी सप्लाई चेन यहां विक्सित की जा रही है साथियों भाजपा का एक और संकल्ब है जिस पर बहुत बड़े पैमाने पर काम शुरू कर दिया गया है साल दोजार चौबिस तक देश के हर घर तक जल पहुंचाने के लिए देश जुट चुका